मुझा आज़ाए आयोध्या में राम मंदर बनाने का मामला एक बार फिर से गर्माता नजर आ रहा है लेकिन हज़बार अस मामले पर विवादत बयान दिया है द्वारकापीट के शंकरचारे स्वरुपनन सरस्वती ने ये कहा है कि वे खुद ही राम मंदर का निर्मान करवाएंगी और इसके लिए उन्हें किसी भी सरकार की मदद की जरूरत नहीं है राम जनम भूबी पर स्वरुपनन सर्वस्ति का विवादत बयान अपने तम पर राम मंदर का निर्मान करवाने की कही पार कहां बीना राजनीतिक मदद के बनाएंगे राम मंदर के द्वार्टा पीट्रे राम मंदर के नाम पर राजनीतिक करने कार राम मंदर के लिए किसी भी सरकार की जरूरत नहीं है तो राम मंदर के निर्मान को ले कर द्वार्टा पीट के शंकराचारे सरुपनन सरस्वति ने एक बार फिर से विवादत बयान दिया है उन्होंने का है कि उन्हें राम मंदर के निर्मान के लिए किसी भी राज रुतिक मदद की कोई ज़रुवत नहीं है क्या है ये पूरा मामला आएए आपको दिखाते हैं आयोत्या में राम मंदिर बनाने का मामला एक बार फिर से गर्मा गया है द्वारका पीट के शंकराचार्य स्वरूपा नंद सरोसती ने आयोत्या में राम मंदिर का निर्मान अपने दम पर कराने का बयान देकर एक बार फिर विवाद खड़ा कर दिया है बीजे फीपर निशाना साथ दे हुए शंकराचारे ने साफ किया कि यदि सुप्रिम कोर्ट का फैसला मंदिर बनाने के बक्ष में आया तो वो बिना किसी राजनितिक मदद के मंदिर का निर्मान करें शंकराचारे का ये घुस्दा ग्रेमंद्र राजनात सिंग के उस बयान पर था जिसमें उन्हों ने कहा था कि राम मंदिर बनाने पर गारून इसलिए पास नहीं करा जा सकता क्योंकि सरकार को राज्यस सभा में बहुमत नहीं है खालाकि इस मुद्दे पर ग्री मंतरी राजनात सिंग में मीडिया के सामने कुछ भी कहने से इंकार करता हूँ सर मंदिर मंजीद की तुमा धान की पहर फिर से शुरू हुई है और खास्किमन सारी गे अंदास के दौरा क्या लगता है कि उसमें किसी प्रकार के अंदास के दौरा क्या लगता है कि उसमें किसी प्रकार के अंदास के दौरा सर मंदिर मंजीद की तुमा धान की पहर फिर से शुरू हुई है और खास्किमन सारी गे अंदास के दौरा क्या लगता है कि उसमें किती प्रकार के आपको को पहें। क्या राम मंदर को लेकर रासमरीती हो रहे हैं। क्या बीजेपी राम मंदर के नाम को लेकर लोगों की ज्वनता की धार्मिक भावनाओं को आहात कर रही है। ऐसा है कि वो आहत नहीं कर रहे हैं। क्यूंतु बस तुत्तिती से वो आवगत भी नहीं होने दे रहे हैं। बात क्या है कि प्रेशाट एकर जमीन जब भारत के प्रदान मंत्री नर्सिदराव ने अधिवरीत की तो उसमें से पूने चार एकर जमीन जिसमें की हमारी रामजन घुमी थी और जिस पर दावा कर रही थी मुझलमान की ये बावरी मस्जिद है। उसको उन्होंने अधालत की लेने के तक प्रोव दिया गया। कि वो रुका हुए था। जब तक ये अधालत का लिरने नहीं हो जाये तक तक वहां कोई जीत नहीं लग सकता था। तरशी सिती में कुछ लोग, कुछ पार्टियां बार बार ये कहते रहें कि हम हम हंजर बना देंगे। तो ये ब्रमित किया लिया है। जबकि ये अधालत में बचारा दीन था। अब हाई कोट ने एक जन्हा दे दिया पिछले साल। और ये जन्हा दिया है कि जिसको मसल्मान लोग बावरी मस्जित के रूप में दावा कर रहे थे। उनकी आरजी खारज करके ये कह दिया कि ये राम जन्हा भूए है यहां से राम, भवार राम की जुटी नहीं हड़ी। लेकिन उनों में साथ-साथ उनकी अर्जी खारिज करके भी एक टुक्रा थोड़ा सा उसके बादी में मसल्मानों को देने के लिए के दिया तो ये हम लोगों को अभी अभीशित नहीं है क्योंकि हम वहां पर एक बिशार मंदर बनाना चाहते हैं और अगर वहां कोई टुक्रा मसल्मानों को दे दिया गया तो वहां माजिद बनाएगे जार मंदर बनेगा तो दोनों की घगड़े आख भाग भी होते रहेंगे तो भारत की जो एकता है उसा वाधा पड़ेगी इसलिए हम चाहते हैं कि यह ना हो इसके लिए हम लोग अपील में गया है नहीं है संक्राचारी जिəदी आदालक फैसला करीज देती है और मंदर बनाने की इजाजत दे देती है तो फिर मंदर आप क्यों बनाेंगे बीजेपी का कहना है कि जब अदालत कह देजी तो आम खुद बना देंगे इसमें किसी संक्राचारिया सादू संग समाज को आगे आने की जरुवत नहीं, सरकार आगे बरके मंदिर बना देगी। इसमें आपक्ति है, क्योंकि राम को हम मनुष्य नहीं मांते हैं। आधर्श तो मांते हैं। लेकर परमात्मा का आतार मांते हैं। तो हम वहाँ पर उनकी आराच जरुवत में मृतिर और मंदिर बनाना चाहेंगे। और अगर बनाएंगे तो इसमें और सजदार्श पटेश् प्रॉटी में कर अंतर गएगा जी तो क्या आपको लगता है कि बीजेपी ऐसा करने देगी आपको सरकार है उनकी अगर उनकी इच्छा के खिलाफ अपना कर दो हैं जी क्या अगर मोदी सरकार ऐसा है कि अभी तो बात आई नहीं है जी अगर की बात फुरिए जी पहले अधाल कि दौरा जो मसल्मानों को रहाद जी गई है वो खत्म होने दीजिए जी उसके बाद हमाला एक ट्रस्ट पहले से बना हुड़ा है बिल्कुल रामाला एक ट्रस्ट जिसमें सब शंक्रा चाहलों महत्मा ब्रुग है बिल्कुल सादु सादू संदू और जब भूमी अद्ग खुछ हुए थी तब उसमें यह क्या जया था कि इसके पहले की ट्रस्ट है उनको यह जमी नहीं दी जाएगी जी जो बाद को दी जाएगी जी खर इनके प्रस्ट यह है शरकार टो बनाने बादि हरू नहीं है जए बिल्कुल संद्वाशारी जी आपने जो कहा है तो लिए वो पहला सफ्ट है और हम लोगे जाट कर आए बिल्कुल आपने जो संक्राशार ये बात आप जो कह रहे हैं हम बानते हैं इसको शब्द सा इसको स्विकार करते हैं लेकिन आपने जो अभी कहा है कि मंदिर हम ही बनाएगे सरकार को इसमें आने की जरूरत नहीं है और राजनात सिंग ने जो बात कही है कि राजसभा में मैजरोटी नहीं है इसलिए सरकार जो है कोई कानून पास नहीं करवा सकती है और उसमें जो आपकी प्रतिक्रिया है उसकी वज़े से जो है बीजेपी में नाराज़गी है आपके प्रति ऐसा है बीजेपी को नाराज़गी नहीं होने चाहिए हम जब मंदूर बनाएंगे तो बीजेपी का है आरसेस के लोगों के बहुशकार दोरी करेंगे हम उनको साथ ज़िंदी बनाएंगे जेपी लग करने मारे संक्राषाहिए प्रवाद्टिक पाट्टिया सरकार की जरूरत नहीं है जो आपका ये वाला बयान जो है कि मुझे किसी राज़तिक पाट्टिया है नहीं आप लिखें ना सरकार आप देखें हमारी बास समझें कि सरकार जो है वो अपने आपको धर्म एक भोशित कर चुकी है तो वो कोई मंजर बनाए ही नहीं सकती आप देखें इतिहास की बात पर जाएए स्रोम नास का मंजर जो बनाने की बात आई जी बिल्कुल तो जवाजाज मंदी में कहा कि सरकार इसके लिए रुपने जी इसके लिए ट्रस्त बनाया जाएगा कि सरकार मंजर नहीं बनाएगी ही है लेकिन त्रस्त क्याती मंजर बनाती है बिल्कुल तो दो तो को प्रस्त बनाएगा बिल्कुल और ट्रस्त वो होगा जो पूरे हैंगे करता हो अगर उस फैसले के खिलाफ या उसके थोरा भी आप इधर उधर जाते हैं तो सरकार आपत्ती उठा सकती है कि अगर निए उसके नमर में निए और अंकोर वार को मुझे राम मंदर निर्मान का जो मुद्दा था दो हजार चौदा के लोगसाओ चुडा में बीजेपी का अगर मैनुफेस्टों ठाके देख लिया जाए उसमें था इसे मैंुफेस्टों में शामिल किया था तो क्या हम भी माने आपका कहना ये है कि धर्म को सत्ता में सत्ता हासल करने के लिए इस्तमाल किया जा रहा है अब ये तो आप समझेए मुझे लगता है संक्राजार जी जो अगर दोजार चौदा के मैनिफेस्टों को अगर देखते हैं बीजेपी का जो मैनिफेस्टों चुनाव से पहले आया था उसमें अर्सट पन्ने का उन्होंने मैनिफेस्टों दिया था उसे पेज नंबर 63 पे केवर डेर लाइन लिखा नाराज ना हो उनको देखते हुए इन्होंने ये बात कहा था और जिस पे आप लोगों ने आपक्ति भी थी बिलकुल फिर उनकी मढा उत्तर पुदेश में सरकार में ँद्धे तो उन्हों में कहा कि राम लगा हम आएंगेρίंगे मंदर कहीं बनाएंगे अब उसके बात कहने लगे राम गर्जा हम आये हैं मंदर नहीं बनाएं लिए तो ये सब बात में जहां नहीं कलें गिए तो क्या बीजे पीपी के ने साओ हम जो चाहत हैं कि अगर राम मंदर की बात उठी है तो वो होना चाहिए बिल्कुल तो क्या प्रिखेपी के नहीं था? कि वहां परबशार आर्यान श्याडी का मंदिर बने और सब सिरीगे उसको बनाएं। बिल्कुल लेकिन संक्राचारी जी आपके इस सुझाव को बीजेपी की नियता गंभीरता से लेते हैं। इसी तरह की बयान आते रहते हैं अभी कि आज़ी कब आपकी बयाने के बाद जब राजनाथ सिंह से प्रच सействड़ीया लेनी की कोशिश की गई ऐसा है कि राजनाथ सिंही नहीं राजनाथ सिंही नहीं एक अच्छे परिवार के बरतिय है और हम लोग उससे पर्चित हैं, मिले हुए हैं, हमारा कंदन वो कैसे करेंगे, वो भी तो उन्जु है, नहीं लेकिन उनकी कुछ समय दानिक मज़ूरी भी है, जिस तरह से आप कह रहे हैं, जिस तरह से आप कह रहे हैं, जिस तरह से आप पार्ची की बात है, वो अपने क्योंकि आप एक तरफ कह रहे हैं कि राम सुझाओ उनको मानना चाहिए हमारा, दूसरी तरफ कह रहे हैं कि नहीं उनकी अपनी मज़ूरी है, जिस तरह से बुल रहे हैं, जिस बताएं, क्या आप, हम तो आपको कह रहे हैं कि हमारी मज़ूरी उस तरह खत्म हो जाएगी, ज बिल्कुल यही तो यही यही सवाद नाया है कि जब सब चिछ अदालत में ही हैं और अदालत के फैसले पे ही सारी चीजे टिकी हुई हैं तो बीच विच में आप लोग इस तरीके का बयान दे करके विवाद क्यों खड़ा करते हैं? अदालत के फैसले के बाद सरकार भी बनाने के लिए तयार है जो राज ना सिंग जी का बक्तव बंदू बाह सुनिए राज ना सिंग जी का जब बक्तव आया और आप लोगों ने हम से पूछा तो हमने बच्प इस परक्ष की और इसका एक करन और भी सा रंध हो और वीशी वेराबर कह रहा था कि हमानी बादरी मस्जिद सहीद हो गई तो इसलिए भी हमको यह बात इस्वेक्ट करनी थी कि जब जो कहता है कि हम अदालत की बात स्विकार करते हैं तो अदालत में करते हैं कि वहाँ पर बादर के आने और उसके बनाने का और उसके चेहने से किसी के बनाने के कोई पुमार नहीं है तो बार बार क्या रहा है कि वाबरी मजद सहीद हो गई नहीं फिर सुप्रीम कोट ने तो रोक लगा कर रखा है ना उस इलाबाद कोट की आदेश पे अब सुप्रीम कोट से ही फैसला आना है दूसरी बात एक यह आपको बता रहा है कि यह अदालत अदालत में जटक यह बिशारा जीन था तो सुप्रीम कोट नहीं है उन्हें इसके बसित कहा दिया है तो तभी आपकी सरकार भी नहीं थी ना तभी तो आप स्ट्रकली कर रही थी बीजेपी के एजेंडे में भी था और आप से जड़ा जोड़ सोड़ से बीजेपी इस मुद्डे को उठा रही थी तब की बात तो अलग थी लेकिन आज इस तरीके से आपने बयान दिया है कि पहले हनाकी राजनाथ सिंग ने ये बयान दिया कि हमारा राजसभा में हमारी मेजरिटी नहीं है उसके बाद आपने कहा जोगसभा में मेजरिटी है तो क्या आप सरकार पर दवाब डालेंगे या मोदी से या आरक से किसी नेता से आप संपर्क में हैं कि जो कहें कि पहले लोगसभा में पास करालो इसे उनको ये कहना चाहिए था राजनाथ सिंग जी को ये कहना चाहिए था कि ये मौमला अजाज़त में बिचारा जीन है उसके बिचार जान जाने के पस्ताथ हम आपको बताएंगे बिल्कुल मतलब राजनाथ सिंग जी ने गलत बयानी की अब बिल्कुल आपका कहना है कि राजना सिंग ने हिंदू की भावना को ध्यान में नहीं रखा उसका चाहिए जी बताएं यह उन्हों नहीं तो नहीं कर दो नहीं कर सकते हैं रिकल यह तो बात जानना जरू है कि राम मंदर कैसा बनने कूछ एक कर बनह तो सब की सहमतिया संकराचारजी यह आदालत जो फैसलत करेंगी अदालत के फैसल freakitel का निर्मान होगा लेकिन इस बीच में कोई अगर यह करेff तो कौन करेंगा फैसला आप करेंगे अब हम तो आप देखें यह बात आप भी जानते हैं कि आज अगारतों में गाजा दावा दावार करता है और पोटी को जह बिलता है बिलकुल तो हम तो यह चाहिए कि भई इतना राष्टी मसला है इसको गंभीरता से सुप्रीम कोट हर क कर दें उनको जिए फादन की क्या कमी है नहीं तो गंभीरता से सुप्रीम कोट करी लेकिन इस प्रीज में बयान आ रहे है आप से एक ची जाना चाहिए क्या बीजेपी के किसी नेताओं से बड़े नेता जो हैं उनसे आपकी बात की क्या मोदी जी से आपने बात करी है यू कि अवे दिए फाद कर्णा अकू कि जा चाहिए को हम सब के मदद करेंगे हम तो गंडा के बारे में क्या रहे हैं अजर गंडा जी सफाहिए करते हो तो गंडामे प्राश्विद मायंगान को ख़त्म करो अगर तुम चाहते हो कि कश्वीर में अप पाकिस्टानी जंडा नहीं लगे तो उहां की संस्तर दफ़ा ख़त्म करो और अगर आप चाहते हैं कि आवादी का बेशामना हो तो समान सिब्वर कोड लागू करो यह समकरी नहीं है बिल्कुल आपका जो एजंडा है वो बीजेफी लागू नहीं कर रहे हैं और हम लोगों को चिंता इसलिए भी है ऐसा है कि अगर मेरे साथ हिंदु रहेंगे तो किसी भी सरकार को में भी बात मानने करेगी और यदि सरकार बात नहीं मानती है तो क्या करेंगे जो बात हम कह रहे हैं वो तर्ख संद्द कह रहे हैं राच्च के हित्न कह रहे हैं सामाजिक सौमनस के लिए कह रहे हैं सामरजाइक तब को दूर करने के लिए बोल रहे हैं क्यों रही मानती लोग हम आप उनको एक सजाह देना चाहते हैं कि माधपा को एक निसी को भी हिप कि निस प्रण की बैत करते हैं तो एस हे हैं कि वह रेक्ड कि बात करते हैं लेकिन वह अपकी संहा को कभी ड़ितार इना है ! मैंGS संकातर जाद करें को है ? पूरे भारत उनकी बहुत देगा फिर से उनको राइंडिये की वज़त नहीं पढ़ेगी नहीं जन्ता ये जानना चाह रही है कि जन्ता तो आपके उसाद को बहुती नंफिशता से लेती है उसके बाद उनकी उसका खतन होगी हम जानते हैं तो फर वे समाल मैजान उनका के बीच में समाल उनको बहुत देगा और उनकी वज़ा होगी वो करें में हम मत सरकार से कुछते हुए हैं अपने उन्देश के लिए से हम करें जी आपकी बात जो है हम उन तक भी पहुंचा रहा है और मेरे ख्याल से वो भी देख रहे होंगे तो वो भी इस बात को सब्जेंगे आपके सुझाव को भी जानेंगे लेकिन एक चीज यहां पर बार बार आ रहा है कि जो सत्ता के लोगों तो सत्ता में बैठे हुए है उन आप अपनी बात जो है और आप हमने वो कुगिये पर मी चाहिए है कि आप जन्ता की बीट में जाए उसका मकाबना करें अगर सरकार बात आप ही नहीं मांदे जैसा कि अब तक संग्राचारिदी अब तक के सरकार के एक्शन से लग रहा है कि वो आपके सुझाव पे गंभीर नहीं है जिस तरीके से हसके राजना सिंग ने जवाब दिया और बाकी के मंतरी और प्रवक्ता मौन है इस बात पे इस आपड़ी सरकार को अलटना है नहीं परटना है हम ही वो कि गुरू है उनके हिक्ती बात खेंगे कहते रहेंगे उतनी ज़े रहे हैं और रास्ता बता रहे हैं और जिकने राजी तेघ्जय है यह समझना कि सबस्रें बोला राजनीति जिसां नहीं क्या राम मंंदीर आप बताएंगे ज्यूंस अजिर में क्या बता है कि जंता को कैसी साथ मुझ्य जाता है क्या जंता की भावना से जुरा हुआ मुद्दा है राम मंदीर निर्मान का मुद्दा जो है और अधालत में अटका पड़ा है देरी से औसंतोष बढ़ता है आप भी कहते हैं आपके दूसरे जो पूरी पीट के संक्राचार हैं उन्होंने भी कहा ता कि अगर सरकार नहीं बनाती है तो हम लोग आगे आ करके सादू समाज जो है वो आगे आ करके मंदर का दिर्मान खुद करेगा अदालती फैसले का अगर वहां पर हम जीट रहाने जाते हैं इस्टे के खिलाब तो हम कानून के उल्लंगन करते हैं बलकुल तो भो रास्ता अंगर नहीं कर रहे हैं हम थोड़ी प्रदीश्या घर लेगे और प्रदीश्या करके जैसे यह मामला हल होगा हम रामंजर बनने के जिए काम करना उसके कारण जो औसंतोष फैल रहा हैं और उसके कारण जो एक बीच-विच में आपके बयान भी आते हैं उसे जन्ता भी उगर होती है कभी कभी तो आपको क्या लगता है कि अदालत को आगे आकर के जल्दी से फैसला करना चाहिए या सरकार को इंटरफेर करना चाहिए और आप पार्लामेंट में कानूर बना पर करके इसे लागव करना चाहिए ताकि जन्ता करें जन्ता की सरकार है है आज सरकार में है जन्ता सरकार तो क्या जन्ता सड़क पे आए जन्ता सड़क पे आए जन्ता पे लेकिन श्रंकरचारी जी लगातार बीजे पी हिंदुत्व का मुद्दा उठाती रही है चुनाओं से पहले भी चुनाओं के बाद भी लेकिन राम मंदर को लेकर जिस तरीके की अब बैक फुट पर आती जा क्या आपका कुछ कहना है क्या कुर्सी और क्रंसी का ये खेल चल रहा है सब कुछ हमारी तूड़ा जो है देवी कि हम लोग जो हिंदियों के हित्की बात उठाते हैं उसको राजनीतिक लोग आईएक कर लीते हैं और अपनी सक्ता रूर होनिया का सीड़ी उसको बना लीते ह सब्सक्राइ मेर चुनाओं से पहले जो वादे और जिस तरीके का रुक सारा महीं के बाद बदल गया है क्या है क्या आपको लगता है कि सरकार दोखा दे रहे हैं। अब देखिए आप हमारी बात को पहुचाई है। आपको अब दोखा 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 है। विल्कुरू। इसके जो है कि राम के मामनें एक ताछी देश में विल्कुरू। उसके जोड़ा साही को परदा कर जा रहा है। इसके मंदिर बन रहे हैं। जिसके कि इन दुसरे भाजित हो जाए। जी। जी। लेकिन शंकराचारी जी एक और बात यहां पर निकल कर सामने आ रहे है। आपको आपसी सहमती यह से राम मंदिर बने गए यह बात भी निकल कर सामने आ रहे है। जी बिल्कुल वहां पर बताया जा रहे हैं कि जो हिंदू समाज है और जो मुसलिम समाज है उनमें आपसी सहमती बनाई जाएगी। ताकि इस काम को आगे बढ़ाया जाए राम मंदिर का निर्मान होया जाए। आपका क्या मानन है इस पर। आपका क्या मुसल्मानों से क्या बात करें। जब उनकी अर्जी खालू जो गई। वहां बाबर कजिर आ रहे हैं तो क्यों हम बात करें कि जो कर रहे है। लेकिन शंक्राचारे जी बाबी मर्दिर के जो मुख्य पहरुकार है हाश्यमंसार उनने तो कही दिया है कि हम चाहते है कि र ऐधार कर आराम का मंदिर यह पर बने उन नोगे adi पारभी के घृतकर वादकर है। क्या सबक और पर उनकी बात नiveness उनका Arkham का न् construction उनको वादितन देंदिम यहां जैसे बहुत बिल्कुल शंक्राचारी जी एक सवाल ये भी उठता है कि आपने भी कहा है और दूसरे पूरी के जो संक्राचारे थे उन्होंने भी कहा था कि राजनितिक इच्छा शक्ती की कमी है जिसकी वज़े से राम मंदिर के निर्मान में देरी हो रही है अगर आप सब लोग ये समझते हैं कि राजनितिक इच्छा शक्ती की कमी है जिसकी वज़े से देरी हो रही है तो क्या आप लोग सरकार में इस इच्छा शक्ती को जगाने के लिए सड़क पे उतरेंगे क्या साधू समाथ दवाब बनाने के लिए कुछ करेगा सरकार के ताकि कि दवाब बने और क्योंकि राजनात सिंग्ग ने महाकूम 2013 में जो महाकूम हुआ था उसमें राजनात सिंग्ग ने साधू समाथ की राम मंदिर बनाएंगे कर चुके कि अजय कि हमने हर बात इस पर उत्ता दे लिए कि सरकार का मामला नहीं है जी अदालत में लंबित है अगर उसके बाद भी सरकार हमारी बात नहीं मानेगी तो इच्छा चक्ति कमितन भी जाईगी अभी तो इसको अप्रसमें नहीं हो जाए कि जो टुक्डा उनको चाहएं के बात शोड़ा कि इस लीए нарšा कर उसको पता है मामला आदालत में है उसके फैसले के बाद ही मंदिर निर्मान के की दिशा में कुछ किया जा सकेगा, सरकार भी जानती है, जनता भी जानती है, लेकिन आपने बीच में ये जो बयान दिया, उसके बाद से ही ये मामला फिट से उठके आए, तो आपने क्यों दिया ऐसा बयान? आप ने क्या दिया? आप राजनात सिंग ने जो कहा कि राज्य सवाब में गौर्मत नहीं है, उस पर प्रतिक्रिया दी थी आपने? कि जब यह कहां तब हम ने कहां जो पूछा रहा है हुसा पाधिम्न के रहु है कि यह व्यक्त हा राइसावाद की बातों ही है आप सरकार की बातों है नहीं है मिल्कुद संक्राचाहार को सादू समाध है रजा है तो कैसे बनेगा राम मंदिर तो कैसे बनेगा जब राजनातिंग नहीं बनाएगा क्या करेंगे आप फिर वह बनाएगा तो फिर क्या करेंगे फिर अबताई है आप तो रजनाति सिंग जी को अधिकार सरकार सरकार अडालत के फैसले के हिसाब से ही काम करेगी उसके खिनाप नहीं जा सकती राजनाति सिंग नहीं के हम बनाएगे मंदिर उनोंने का ची Kollegin कोक का जो फैसला होगा मैंनी अगा वही बाट आप भी कर रहे है लेकिन साथ में आक जो रहे हैं कि अगर और बॉसनाति सिंग नहीं बनाएगे तो hm बनाएगे तो रजनाति आप नेरु में यह अगरा को नियूदा है को लिज्टेषां को इस्थे वो किया रहा है वो एझ तो एफ़ रही दो łatइज़ रही है कंपना идन्या और उन्हेर यह जाए क्या थी क्य यहार रहा सकते हैं पातर में अघ्ष्य संब्राष्ट्यकर् के प्रमतिये हैं नहीं उसके बाद करेगे, पिल्कुल सरकार चाहे मैज्रिटी बे हो चाहे माइनुरिटी बे हो राज्यसभा में लेकिन मंदिर का निर्मान तो इस भाद की अच्छाट निर्मान तो देट के हिसाब से ही होगा? सरकार सहायता करेंगी तो आपको जब पता है तो आप क्यों कह रहे हैं कि मैं अगर नहीं बनाएगी तो मैं बनाओंगा आपका कहराना साहते हैं कोट की आदोशना करने की ताकत मुझना है आप में है किसी में नहीं है आप मुश्चित कहां गुआ कि ले जाना साहते हैं यह भी हमारा काम नहीं है इन्हाजनाद पर हम रुरूट करना चाहेंगे ना किसी पार्टी का रुरूट करना चाहेंगे हम तो हिंदी उत्नों की और अपने धर्म की बात कर रहे हैं गयानिकर शंकराचारजी जय जो बीजेपी सरकार है वो राम उन् найти का पत्रप्वाद नहीं है तो क्या ये अब जब जाता है कि BJP अब इतनी बदल गई है उसके बाद से ध्यान नहीं दे रही है तो क्या फिर भी आप सपोर्ट करें आप्कार सुझा हुख भी देते रहेंगे या इसके आगे भी कुछ होगा प्र क्या समाज को इंडरे में सादू समाज से आप यह बात करेंगे कि अब विरोध करने का समय आगे है क्योंकि अब सपोर्ट करके देख लिया गया, उनकी भासा जब बदल रही है, तो अपनी भासा भी बदलनी चाहिए। अब सब्भावना को लेकर लडाई नहीं की जाती है, ये तो जब सामने कोई बात आती है, तब किया जाता है। मुस्लिम पॉक्ष है, वो भी कह रहे हैं कि अदलत के फैसले का, हमको फैसले का इंतजार करना चाहिए। लेकि बीच-बीच में राजनितिक बयान आते हैं। तो हमारे तख्रीकी बात आपको बताते हैं। सब्सक्राइब करते हैं। हाँ आपको बात बताना चाहेंगे, कि जो तत्थ की बात होती है, उसको ट्राइल कोट पर करती है। तो ट्राइल कोट में इत्ता कर दिया है कि बावर में वहां मज्जिद नहीं बनाए। आप सुप्रीम कोट उसकर बुको टक नहीं करेगी। बिलकुल। बहुत है यह करेगी कि जो इनको जमी दी गई हो वो दी जाए कि नजी जाए। यह फैसराम को कराना है। हम उनसे यह फैसने तो भी कराना है कि हमको राम जान में जोड़ोगे। पर तो हमारी हो चुकी। शुक्रित अपर दियाना की लगातार बीजेपी कानून और सविधान के बात कह रही है। लेकिन अपने मैनिफेस्टों में लगातार यह बात उठाती रही है राम मंदर के निर्मान से लेकर। लेकिन क्या जिस तरीके के अभी हालात बने वे हैं। क्या यह कहना सही होगा कि प्रतिबद नहीं है बीजेपी राम मंदर के निर्मान को लेकर। अब तो अब तो वता है आप को यह और बात किये। कि आप को नहीं तो अमारे तक ट्राइब बहुत चालरा हमारे आपकी बात हैं हमारा आपका बारता लाफ जन्ता की बीच में जाएगा और उसकी कुल प्रतिक लिए आईगी तो हम फिर आपके सामियों पर सित हो सकते हैं बिल्कुल धन्यवाद अगर आएगे तो हम फिर से आप से संपर्ख करेंगे बिल्कुल पहले बात तो पहुच ने दीजिए बिल्कुल बिल्कुल कर दीजिए हमेशा त्यार है जी बिल्कुल शंकराचारे से हाला कि लगातार तमाम जो हिंदू और मुस्लिम समुदाएं हैं उनसे भी बात चीट की जारी लेकिन कोई हल निकल रहा कहीं नहीं हर राशनतिक तौक पर यहां पर देरी हो रहे हैं इससे तो आप मानते ही है है अग्षा है है कि इसके इचे तो कारण है थो हम लोग अगरी जाना चाहते हैं एक ही बात मैं हम लोग अपने जिएन के इंदित कर रहे है और विखी पर आपने हम से कूचा है तो सम्में मैं जितनी बात हैं सो की हो चक्ती है य데 प्रच्छ ने सकते हैं आपने कर लिए डिये और ज़ो हमको उतार चेहरना तो हमें दिय लिया जी अब इसके बात कोई न्य वार्ट अगर आती है मुसल्मानों की तरफे भी तरह से आती है है मैं कि subject कोई बात है जो हमारी बात के बढ़ीत है तो आप हमसे फ़र्त बूच लीजिए एक सवाल ये भी आता है कि आप जो कह रहे हैं आपका भी राज्डितिक इस्तमाल होता है आप भी उसमें सामिल हो जाते हैं किसी ना किसी तरीके से दिगजा सिंग जो कि कॉंग्रेस के महासची उसके काफी करीब ही माने जाते हैं, आप आर आप जिस तरकी की बात कर रहे हैं, दिगुजा सिंग भी करीब करीब ऐसी ही बाते करते हैं, इसलिए ये भी आरोप BJP के नेता लगाते हैं, ये दूसरे लोग लगाते हैं, कि संक्राचारी जी जो है, वो थोड़ा पॉलिपी का और अभी हमारा कबर्दा में जो समयदा नुल्या था, उसमें जो महत्मा आएटे हैं, उनको उनने गेस्ट बनाया था मद्द पर इसका, तो हमारे तो सब सही होगी हैं, हमको क्या दिक्कत हैं? किस से बात करें, किस से लगजा करें, इस गूरु को काम बहुतiren है, जितना हमारा काम है और हमारी किमा हैं हो, उतके बीच में ऑतना काम करते हैं, और उनकी आपको क्या लगता है, कॉंकि आगर मिल जाए, क्योंकि एक सुझारओ यह भी आया था, कि कॉंगरेस परस्ताव र के सिस्टे हैं उनको आप करने शुनिये कांग्रेश के जो प्रवक्ता है हाँ बिल्कुल कांग्रेश के जो प्रवक्ता है मुष्टो चिदंबरम और कुछ तिवानी में अभी एक बड़ता विजिया है कि जो महराद सरकार ने गुहत्या बंदी कानून बनाया है उससे मुसल्मानों को जो गुमान से सच्टा प्रोटीन मिलता था उसमें बादा पड़ेगी एक कांग्रेश के ब्रवक्ता है मैं कर दो किया है मैं यह नहीं कर चया आओ कि एक झो सुझाव पूरी के सख्राचार विश्च्ट लंग स्वामी जो हैं उनकी तरफ से राव ठैठा उनकी तरफ लिजह मैं इससे बात कर रहा है फो कांग्रेशि लिए वा जमरेशलग सायरी है कर दो ने किया उसका किया लेकिन यह मैं आप से यह पूच रहा हूं कि आपके जो सिल्व है वो दोनों पार्टियों में है मतलब भारत के सभी पार्टियों में कोई ने कोई आपके सदक से हैं जो कि प्रवावी पंद पे है राजनीती में मैं कहा रहा हूं क्या इसका इसका इस तरीके से नहीं किया जा सकता है कि राम मंदिर के मुझे पे एकमत बनाया जाए कॉंग्रेस हो बीजेपी हो चाहे लेफ्ट की पार्टियां हो सब कोई मिलकर के आए और राम मंदिर का निर्मान करें अगर सब सब को तर्थे पता है पहले से तो और इस काम में मुझे लगता है कि आप जैसे लोग जो की गुर्वावी उप्योगी हो सकते हैं कि अधालत के बाहर अगर सहमती बन जाती है तो अधालत के सामने जाकर कि आप कह सकते हैं कि सहमती हमारी बन गी केस वापस हो सकता है अधालत में बाहर सहमती बन तो अधालत में जबी कह जिया कि बावर नहां कभी आया नहीं तो मसल्मान फिर दिए इसको मारी मज़ու्स को कह रहा है कोई नहीं चाहता कि मंदिर का निर्मान हो वहां पर ताकि राजनिती खत्म हो जाए दोनों तरफ से जो है कॉंग्रेस हो बीजेपी हो या जो दूसरी पार्टियां है वो सभी तरफ से खेल बयान वाजी हो रहें चाकि यह मुद्दा जिंदा रहें कर दि runners अमने से किसी कोई फर्क नहीं पड़ता है तो जी कि राजनितिक पार्टियों ने भारत को विभाजी Pillowright कर रखा है कि और बूमीस मैं और्मी वाजन हो गया है कि उस और करन जोभारण हो तो रहे हैं लेकिन दान हो एए हम से बीएं प्रोगा नियुनरीकिन लाएं तैसमें रामांदर को लेकर लड़ाय लड़ते ॉ ह। पाख्ष मेहां है। ऐसा है कि वो पाख्ष मेहां तो अच्छी बात है। Öhlram को जारा हुश्यम कुई करां , तो बीजे प्रीमाई से लिए कोई दोश्मान थोड़ी है? जी लेकिन शंक्राचारी ती ये तो आप मानते होगे ना की अज़ तो कोई किसी बाइटी का महीं है जी सरुवक कोई बाइटों के बखरते हैं वो चांस रहने के बखरते हैं जी आप सोचिए कई आप मानते हैं ना कि चुनावों से पहले जो राम मंदिर टॉप लाइन बनी रहती थी राम मंदर के निर्मान को लेकर जो चुनावी पार्टियां थी वो से टॉप लाइन में रखती थी वोई मैनफेस्टों कि अगर बात कीज़े तो है 2014 में तो वो फुट्नूट पर आकर मातर रह गयी है और आप तो सिर्फ बातों ही बातों में आकर रह ग壓 है तो हो आप को हमें थी कह रही है यसको क्या कहना है जी liber लmi हृम मंकों करना चाहती है in भा ले तो क्या आफ मानता हैं कि आप लोग देते रहते हैं सुजा Wow मानते नहीं फिर भी देते रहते हैं और अतारीफ दे हैं माबाप बड़े अपने ज़र्कों की बात कहते रहते हैं, उन्हीं मानते ज़र्कों की बात कहते रहते हैं, कहने चाहिए माबाब आपतें, तो सजा भी देनी चाहिए, अगर बात नहीं बान्दा हे तो ऄड़ार गारज़ान का ही काम हे काम है कि हाँ, तो सजा अने का मुका आईए, एफ़जें, तो सजा मिलेगी अगर कोई भाजबा सरकार या उसका कोई मंत्री ये कहेंगा कि राम जन मुहमी में मंदिर हटा के मजजद बनाई जाएगी तो सजा हम देंगे उसको इस पात साल के भीतर वीजेपी के इस पात साल के भीतर इसमें एक साल बीच चुका है इस चार साल के भीतर यदि मंदिर का निरमा नहीं हुआ तो क्या आप बीजेपी को दंडित करेंगे आपनेशए वह समधाना नीवाद चार साल हम प्रतिक्षा करके आकनी सवाल संक्रशार जी और थे परकित्रक्षा के गई अगर अगर डरीट नहीं करें तो क्या करेंगे अगर गईकर चार साल में पठीक हैने नहीं हो पाता है अधालत में फैसला पेंडिंग ही रह जाता है। भी बताई और शिकायत के समाधान के बारे में भी बात करी अंजली मुझे लगता है कि काफी बीटेल से उन्होंने बात करी आज इसके बारे में बिल्कुल लेकिन एक बात यहाँ पर साफ मुकेशी जैसा कि अब बीजेपी ने अपना जो स्टैंड वो क्लियर नहीं कर रही है कि roller अब लेकर वो किसी तरीकő के आंदोलन करेगी राम मंदर के निर्मान को लेकर बीजेपी ने साफ तॉर पर इंयसितर उन्हों describe में लिखा हूं कि अपने पूराने जो वादे हैं उसको दोराती है मेरे पास मैंने वो कौपी निकाल के रखका है उन्हों ने लिखा है कि भाजपा अपना रुख दोराती है सम्विधान के दारे में अयोध्या में राम मंदर के निर्मान के लिए सभी संभावनाय तलासी जाएं काफी बच के ताफी जो NDA दूसरे पार्टनर है उसको भी उनको भी बुरा नहीं लगे और इस एजेंडे के बाद ही दूसरे जो उनके NDA के घटक हैं उन्होंने साथ दिया था राम बिलास पासवान से जब इसी मुद्गे पर बात की गई थी बिहार में जब उनसे पूछा के ऐसा तुम्हें साथ तौर पर कहा था कि राम मंदिर का मुद्गा जो है वो बीजेपी के जिन्डे में नहीं है जाफ तौर पर चुकि डेर लाइन का है तो इस पे बीजेपी बिल्कुल पुराने जो उनका पुराना जो स्टैंड है उसको दूराएगी और उसे वह अलग नहीं जा सकती इतने हिमत अभी बीजेपी में नहीं आई है मुझे रखता है कि वो इस मुद्गे से लेकर काफी दवाव है और कोट के फैसले का ही सब को इद्जार करना चाहिए कोट के फैसले के विपरीत या उसके अलग कोई भी पार्टी कहीं नहीं जा सकती है लेकिन बहुत बार बदलते रहें और कोट इसको किस तरीके से लेती है ये महतपुर्ण है इसके राजनितिक माइने निकालने मुझे लगता है उतना महतपुर्ण नहीं है क्योंकि अब मामला चुकी अब कोट में है तो इसके राजनितिक मतलम निकालने से कोट का फैसला नहीं राम मंदर निर्मान को लेकर तमाम राजनितिक पार्टियां राजनीती कर रही है हाला कि आप जिस तरीकी का जगत गुरू शंकराचारे सुरुपनंद सरस्वती जी का बयान आया है कि हम हमें किसी राज़नतिक पार्टी की कोई जरुवत नहीं है हम खुदी राम मंदर का निर्मान कर लेंगे आपके क्या कुछ प्रतिक्रिया है अब ये तो हमारे अगर ये शंकराचारी जी ही फरन हम बता सकेंगे जी वो कैसी इसका निर्मार करेंगे जी दो ही राष्टे हैं या तो जनता जनारदन वहां पर एक अठा हो करके निर्मार का काम शुरू कर दे जी अब उसके नतीज़ पिज़ी निकले इस मुल्के अंदर जी और यातर शप्ता से शप्ता के शीर्स पे जो लोग बैशे हुए हैं उनके मजब से मंदिर का जर्मार किया जाए अब संकराचार हज़ाद हमारे सभी हमारे अधरवी हैं जी मैं बड़ी सद्धा के साथ उनका नाम लेता हूँ लेकिन इन लोगों के आए दिन बदलते ह लुए बैयानात बड़ी भामक होते हैं तो क्या जाता है लेकिन देकर जी जी लेकिन इसकी दियांपर एक और बात मिलकर सामने आ रही है कहा जा रहा है कि आम सहमती बनाए जाए परिपक्ष्ठ यह भी देखा जाए तो हिंदू मुत्लिम समुदा हैं उनसे बात सहमती बनाए जाएगी यहां पर लेकिन तस्वीर तो उल्टी है यहां पर राजनुदिक पार्टियों की यह आम सहमती नहीं बन पा रही है मेरी अपनी एक बात कहले हैं कि इजाज़त दीजिया कि स्टाइब में 10 मिनट लूँगा आपका जी जी बिल्कुल और चिंतन करने का मुझे अजिकार है जंगा जम्ना नर्मदा कावेरी तुम्भड़ा कृष्णा यह वो नगियां हैं जिन्होंने समय समय पर राचलते हुए मुस्लिम मुसाफरों को वजू करने के लिए अपने मुकदस पानी उकलब दिकराए जी वो धर्ती है जहां पर हमा अजिस्तान में ही उतारे गए हमारी धाराणा है कि इसी अजोज्ज्या में उनके देटे हजर सी सवेश्य सलाम जफना है और मेरे पास रिकार्ड मौजूद है जिसको मैं मुनाचिन नहीं समय प्रजमें ज्यादा बहत में जाओं जी यह रिकॉर्ड कि बाशा में है यह रि जो रिकॉर्ड आप साक्ष के तोर पे कह रहे हैं उसकी भाशा क्या है जाना चाहता हूं क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में भाशा के का ट्रांसलेशन अभी नहीं हो पाया है जिसकी बज़े से जो है यह मामला और देर हो रहा है विलम हो रहा है इसमें इसमें पास इसमें दीट मरास में पढ़ने के लिल्या है काई किताब रख्षी हुई है जिसका नाम है बाबरी मस्जिद तारिखी पसमंदर और पेशमंदर की रोश्नी में जे जायल मुसंनफीन जी जिद्वी अकादमी आगमगर्व की संद्व्द्व की चती हुई साथे साथ हमारे साथ द्वारकाव पीट और जोतिर पीट के जगतगुरु शंकराचारी स्वरुपनान सरस्वती जी भी जुड़े वे थे उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया इस चरशा में शामिल होने के लिए लेकिन एक बात तो साफ है कि इस देश की जो राशनीती है वो अब कही न कहीं राम भरोसे ही दिखती पड़ रहे है कि राम मंदर निर्मान को लेकर एक तरफ जो राशनीतिक पार्टियां वो राशनीतिक रोटियां सेक रही हैं और दूसरे तरफ जो समुदाएं हैं जो हिंदू और मुस्लिम समाच के जो लोग हैं वो ये कह रहे है कि हम यहाँ पर राम के सार्था जो रहीं की भूमी है उसको भी आगे बरकरार रखना चाते हैं फिलाल वंदे मात्रम में आज के लिबस इतना ही आपको छोड़े जाते हैं पब्लिक पंच के साथ नमस्कार सोते हुई अभिशेक के बालों में हाथ फेरती हुई सोच में डूबी अश्वरा ने खुद को समझाया लौप है तो क्या हुआ जेल तो नहीं जाएगा आलिया भटो वरू धवन सड़क पर चल रहे थे उन्हें रास्ते में एक हजार रुपे का नोट गिरा नजर आया आलिया अब हम क्या करेंगे वरू डून परी हम फिप्टी फिप्टी कर लेंगे आलिया और बागी के नौसो का क्या करेंगे सौ मीटर के रेस कॉंपेटीशन में पप्पू ने भी हिस्सा लिया रेफरी ने कहा वन टू ट्री गो सब दोड़ गये बस पप्पू अपनी जगह खड़ा रहा रेफरी तुम क्यों नहीं दोड़े पप्पू तर मेरा नंबर चार है एक गदा गिनेज बुक आफ वर्ल्ड रिकॉर्ड की ऑफिस पहुचा ताकि पता कर सके कि आज भी वो विश्व का सबसे अधिक मुर्ख जानवर रहा की नहीं ऑफिस से बाहर वो बुरे तरह नराज होकर ये चिलाते हुए निकला कि ये कम भखत राहुल कौन है सलमान, जज से सर प्लीज मुझे कम से कम सजा दे जज, ओके फिर जेल या शादी सलमान, जेल सलमान, मुझ पर एक असान करना कि मुझ पर कोई असान ना करना जज, ओके तो पास साल जेल और आखवी में कौन कहता है कि देश में फास्ट्रेक कोट नहीं है लालू केस, 17 साल बेल तीन महिने में अम्मा, 18 साल बेल पंदरा दिनों में सलमान, 13 साल बेल तीन घंटे में दो दोस मोटर साइकल पर तेज रफ्तार से जा रहे थे उन्हें एक ट्राफिक पुलिस वाले ने रुका और कहा तुम ये क्या कर रहे हो, अगर एक्सरिंड हो गया तो दोनों दोस बोले, आप चिंता मत कीजिए कॉंस्टेबल साहाब भगवान हमारे साथ है कॉंस्टेबल ने कहा, ओ, इसका मतलब एक मोटर साइकल पर तीन आदमी, चलो, चालान काटो गोंचुलाल अपने पत्नी को अंग्रेजी का प्रसिक्षन दे रहे थे दोपहर में उनकी पत्नी ने कहा, ये लो, डिनर गोंचुलाल बोला, पागल ये दिनर नहीं लंच है पत्नी ने कहा, पागल तुम हो, अरे ये कल रात का बचा हुआ खाना है पत्नी से कहता है, मैंने आज शाम को एक दोस को खाने पर बुलाया है आधे घंटे में आता ही होगा, पत्नी गुस्ता कर बोली, क्या बात कर रहे हुआ सुबह कामवाली नहीं आई तो घर भी साफ नहीं हो सका खाने में पर्सों का बैगन का भरता और तंदूर की रोटिया है और आधे घंटे में कुछ नहीं हो सकता है पत्री ने कहा हाँ हाँ जानता हूँ बेवकूफ वो है जो शादी करने पर आमादा है मैं चाहता हूँ कि वो खुद आकर देख ले कि शादी के बाद आखिर क्या होता है